हालांकि दिल्ली एमसीडी के चुनाव में आम आदमी पार्टी और BJP के बीच ही मुकाबला माना जा रहा है, लेकिन Congress भी पूरी ताकत लगाने की कोशिश कर रही है। Congress ने पिछला हाउस टैक्स माफ करने और आगे का टैक्स हाफ करने, हर घर में आर ओ का पानी सप्लाई करने, हर तरीके के कचरे का हर घर से कलेक्शन जैसे वादे किए हैं। Congress ने एमसीडी स्कूलों के डे बोर्डिंग बनाने, पांचवी क्लास तक के बच्चों को टैबलेट मुहैया कराने जैसे लोक लुभावन वादे किए हैं। तो दलित मतदाताओं को लुभाने के लिए एक दिन पहले दलित मैनिफेस्टो अलग से जारी किया गया था।
आज दिल्ली के अंदर Congress क्या कर रही है, थोड़ा सा दे देंगे, लेकिन सच्चाई यही दिखाएंगे। Fight between Aam Aadmi Party and B J P. अरे भैया, अंदर जाके जमीनी लेवल पे देखो तो सही किस तरह से लोग पिस रहे हैं। हमने जो आज वादा किया है, जो हमारे अध्यक्ष जी ने, हमारे डॉक्टर साहब ने जो आज ये सारा मैनिफेस्टो रिलीज किया है, इसमें सच्चाई है। हम कोई नई बात नहीं कर रहा, हमने किया है। हमारे अंदर काम करने की हिम्मत है, हमारे अंदर काम करने की क्षमता है, उसी चीज को लेके हम आप लोगों के बीच में आए।
दलित मैनिफेस्टो में संत रविदास के विशाल मंदिर बनवाने जैसे भावनात्मक मुद्दे भी उठाए गए हैं। दलित मॉडल वार्ड बनाने, सफाई कर्मचारियों को पक्का करने, दलित कल्याण योजनाओं से ठेकेदारी प्रथा खत्म करने और घरेलू काम करने वालों की आर्थिक मदद के लिए घरेलू कल्याण योजना को शीला दीक्षित का नाम देकर भुनाने की कोशिश की है। लेकिन वायदों के मामले में भी Congress आम आदमी पार्टी का मुकाबला करने में नाकाम नजर आ रही है। आम आदमी पार्टी ने अपनी दस गारंटियों में पार्किंग समस्या हल करने, कूड़े के पहाड़ों को हटाने, एमसीडी में पहले हफ्ते तनख्वाह देने और भ्रष्टाचार खत्म करने जैसे अहम वादे किए हैं।
में आर डब्ल्यू एस का सशक्तिकरण किया जाएगा एमसीडी के अंदर सरकार बनने के बाद। इसका पूरे इसका मकसद है कि जनता को दिल्ली का मालिक बनाना, जनता को असली नेता बनाना, दिल्ली के हर नागरिक को दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। सीधे सत्ता दिल्ली के लोगों के हाथ में दी जाएगी और जनता जो है अपनी आर डब्ल्यू एस के जरिए अपने सारे काम करा सकती है।
सभी ठेका कर्मचारियों को पक्का करने और व्यापारियों के लिए लाइसेंसिंग आसान करने, रेहड़ी पट्टी वालों के लिए जोन बनाने जैसे लोक लुभावन वादे कर आम आदमी पार्टी नौकरीशुदा लोगों, व्यापारियों और छोटे दुकानदारों का वोट बैंक पक्का कराने की कोशिश में है। वहीं BJP ने अपने वचन पत्र में जहां झुग्गी वहीं मकान जैसे लुभावने वादे पीछे छोड़ दिया है। BJP इस वचन से दस लाख लोगों को अपना घर मुहैया कराने का दावा कर रही है। साथ ही दिल्ली के रीडेवलपमेंट करने का भी वादा किया गया है, जिससे दो करोड़ दिल्ली वासियों में से एक करोड़ पैंतीस लाख लोगों को लाभ मिलेगा।
अधिक आबादी में जो हमारी स्कीम्स हैं, अभी जो लागू हैं उसमें जहां झुग्गी वहां मकान कुछ दस लाख लाभार्थी होंगे इसके। हमने मैनिफेस्टो में भी फिगर दिया है कुछ, पर ओवरऑल ये फिगर दस लाख के करीब होगा। जो अनऑथराइज्ड कॉलोनीज हैं उसमें भी अभी मैं डिटेल में जाता हूं, जिसमें पहले की जो राज्य सरकारें थी Congress पार्टी की और आम आदमी पार्टी की, ये दो हज़ार छह से मसला लटकता आ रहा है। इन्होंने दो हज़ार इक्कीस में जब हमें कहा कि इनको और दो साल चाहिए वो ग्राउंड सर्वेस करवाने के लिए, तब माननीय प्रधानमंत्री जी ने यह निर्णय किया कि अब बहुत हो गया, अब केंद्रीय सरकार इसको कर देगी। हमें उम्मीद है कि पी एम उदय जो रेगुलराइजेशन ऑफ अनऑथराइज्ड कॉलोनीज है, इसमें करीब हमारे पचास लाख नागरिकों को बेनिफिट मिलेगा।
BJP ने सबकी दिल्ली सबका सूरज जैसे चुनावी नारे दिए हैं। BJP ने भी आम आदमी पार्टी की तरह एमसीडी ऐप के जरिए सारी सुविधा उपलब्ध कराने का वादा किया है। तो वहीं महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए रसोई शुरू करने और पांच रुपए में भोजन उपलब्ध भी वादा किया गया है। BJP का कहना है कि हम दो हज़ार इकतालीस का मॉडल दिल्ली में लागू करेंगे।
आपको एमसीडी भी, एसडीएम भी, सारी शक्तियां आपको पूरी तरह से परेशान कर देती थी। अब उन सारी परेशानियों का अंत कर दिया है। आज जो घर पहले से बने हुए हैं, चाहे वो हाउसिंग के हों, सोसाइटीज के हों, या फिर किसी को अपना घर बनाया हुआ हो, जो जिसको कहते हैं डीडीए फ्लैट्स वगैरह, उसमें आपको जो भी नया रीडेवलपमेंट करना है उसकी हम लीगल परमिशन देने का आज अनाउंसमेंट किए हैं। आप अपने एफ ए आर को डबल करके बना सकते हैं।
BJP के मुताबिक स्मार्ट स्कूल बनाए जाएंगे जिनके स्मार्ट क्लासरूम होंगे। मसलन हाट बाजार आने वाले रेहड़ी पट्टी वालों को मासिक पंजीकरण और अटल बीमा योजना और पचास अन्नपूर्णा रसोई समेत बहुत से वादे किए गए हैं। वादों के मामले में BJP ने आम आदमी पार्टी को पीछे छोड़ दिया है, लेकिन केजरीवाल को आपकी जीत के पुराना रिकॉर्ड तोड़ने का भरोसा हो चला है। तो BJP का कहना है कि आम आदमी पार्टी पिछले दौर में किए वादों को ही पूरा नहीं कर पाई है। दिल्ली की लड़ाई में पहले से पिछड़ी Congress को भी उम्मीद बंधी है। उसका सोचना है कि आम आदमी पार्टी बेनकाब हो चुकी है और जनता एक बार फिर से उसे मौका देगी। लेकिन चार दिसंबर को अपने वोट से दिल्ली वाले किसे मौका देते हैं, सात दिसंबर को इसका पता चल जाएगा। Bureau report, A P N news.